Hello everyone, welcome back to our channel. बच्चों कैसे हो सब लोग? यस, माई सेल्फ SAURABH DAHIVADKAR, आपका और सिर्फ आपका मैथमेटिकल एंड मोटिवेशनल मेंटर। आज वापस से अपने BEE की ओर लौट आए हैं। टॉपिक का नाम है parallel circuits. Already AC series circuits के बारे में अपन ने तीन सेशंस कंडक्ट किए, उसके अंदर R L, R C, R L C, उनके न्यूमेरिकल्स, उनका बेसिक कॉन्सेप्ट सब मैंने आपको बता दिया है, राइट जी। आज हम लोग एक ही लेक्चर में पूरा ख़त्म करेंगे इसी PARALLEL CIRCUIT। बहुत ही ज़्यादा important part and exam point of view very important, right जी, क्योंकि PARALLEL CIRCUITS का कैलकुलेशन इंपॉर्टेंट है, कंसेप्ट इतना ज़्यादा नहीं, क्योंकि ऑलरेडी हम लोग ने सीरीज सर्किट में कंसेप्ट पढ़ लिया है। कैलकुलेशन पार्ट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, सो प्लीज़ कॉन्सेंट्रेट, पूरा वीडियो देखना, स्किप बीच में कहीं मत करना, क्योंकि कैल्सी का कैलकुलेशन कैसे किया जाएगा सब मैं आपको बताने वाला हूँ। ओके जी, लेकिन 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 आगे बढ़ने से पहले सभी को बिल्कुल प्यार भरी गुजारिश रहेगी, फटाफट से लाइक ठोक दो, शेयर करो सारे फ्रेंड्स लोग के साथ, है ना, व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे, ट्विटर पे, सब जगह पे शेयर कर दो। सब्सक्राइब करने उन्हें बोलो और आप भी करो, राइट जी। चलिए शुरुआत करेंगे PARALLEL CIRCUITS कॉन्सेप्ट के साथ। तो मैं यहाँ पे पहले हेडिंग डालना चाहता हूँ, चलिए AC PARALLEL CIRCUIT। ओके जी, बड़ा ही इंपॉर्टेंट पार्ट। कॉन्सेप्चुअली देखिए, मैं डायरेक्टली न्यूमेरिकल की शुरुआत कर दूंगा, न्यूमेरिकल्स में ही सब कुछ एक्सप्लेन कर दूंगा, क्योंकि फॉर्मूले वही रहने वाले हैं, सिर्फ लिखने का तरीका अलग रहने वाला है, राइट है जी। चलिए पहला सवाल जो मचाएगा बवाल अभी, from a given circuit, from a given circuit, ठीक है जी, सर्किट डिटरमाइन, डिटरमाइन, डिटरमाइन दो तीन चीजें फाइंड आउट करनी है। First one, first one total impedance of the circuit. Okay, total impedance मैं लिख देता हूं यहाँ पे, total impedance, total impedance. Second that I want to calculate is nothing but branch current. Okay जी, ये भी उतना ही इंपॉर्टेंट, ब्रांच करंट, करंट इसमें होने वाले हैं। डायग्राम कैसी है क्या है सब मैं निकाल देने वाला हूँ, टेंशन मत लो। I one and I two. Third one, third one that I want to calculate that is a power factor. ओ हो हो, बड़ा ही मज़ेदार चीज़ है ना, फॉर्मूला होपफुली आपको याद रहेगा ऐसी आशा करता हूँ। पावर फैक्टर कॉस फाई, वही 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 बिल्कुल वही। Okay, and and power factor मतलब total power factor and branch power factor भी निकालना है। Branch, branch power factor, okay, each branch power ओके जी, okay okay, power factor question थोड़ा मैं ध्यान से लिख रहा हूँ, क्वेश्चन से ही सब कुछ सोल्यूशन मिलने वाला है अपने को। और power consumed, final is power consumed. ये पावर तो हर जगह पे यूज़ होता ही होता है, लास्ट के तीन चार सेशन आपने देखा ही रहेगा, हर जगह पे हम लोग पावर निकाल ही रहे। ओके, डायग्राम की ज़रूरत, विदाउट डायग्राम हम लोग कुछ नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ पे मैं डायग्राम ड्रॉ करना चाहता हूँ, तो हर बच्चा अपने नोटबुक में डायग्राम ड्रॉ करेगा। चलिए, बड़ा ही मज़ेदार डायग्राम है ना। इंडक्टर कैसे होता है, चलिए यार, हंसते खेलते क्वेश्चन को सॉल्व किया ना तो मज़ा आने वाला है असली। Are you getting my point? चलिए चलिए चलिए, यहाँ पे और भी मज़ा आएगा। देखिए देखिए यहाँ पे रहेगा अपना ट्यू सर्किट, AC AC सप्लाई कैसे ट्यू AC सप्लाई ऐसे होता है, राइट है जी। चलिए चलिए, यहाँ पे वैल्यूज़ भी लिख देता हूँ, अलग अलग वैल्यू। ऑब्वियसली टेन ओम यहाँ पे रहने वाला है, यहाँ पे टेन मिली हेनरी रहने वाला है, यहाँ पे फाइव हंड्रेड माइक्रोफैरड, ओह बहुत ही छोटा है ये, फाइव हंड्रेड माइक्रोफैरड, ये टेन ओम। यहाँ से करंट जाएगा आई, यहाँ से जाएगा आई वन, यहाँ से जाएगा आई टू। देखो आज तक एक ही करंट फ्लो हो रहा था, बिकॉज हम लोग क्या देख रहे थे, सीरीज सर्किट देख रहे थे। अभी PARALLEL CIRCUIT देख रहे तो करंट क्या हो जाएगा, स्प्लिट हो जाएगा, समझ रहे हो, स्प्लिट हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए टू थर्टी वोल्ट और यहाँ पे रहेगा फिफ्टी हर्ट्ज का supply. Amazing, this is what my exact diagram बच्चों, this is what my exact diagram. और इस डायग्राम को मद्देनज़र रखते हुए मुझे इस पूरे क्वेश्चन करना है, राइट। चलिए इसी क्वेश्चन में, इसी डायग्राम में मैं कुछ थोड़ी बहुत छेड़खानी कर देते हैं, थोड़े बहुत सुधार कर देते हैं। चलिए, है ना, अलग अलग ब्रांचेस को मैं यहाँ पे अलग अलग बॉक्स बना देता हूँ, सो दैट मुझे भी बड़ी आसानी होगी कैलकुलेशन के लिए, राइट है जी। चलिए चलिए, करवा दिया, यहाँ पे करवा दिया, ओके यस अमेजिंग। ठीक है, दो बॉक्स बना दिए बिकॉज दो ब्रांचेस है, दो बॉक्स बना दिए बिकॉज दो क्या है, ब्रांचेस है। अमेजिंग अमेजिंग। ठीक है, यहाँ पे देखो एक फर्स्ट बॉक्स के लिए क्या रहेगा, इंपेडेंस जेड वन, सेकंड के लिए क्या रहेगा जेड टू, फर्स्ट के लिए जेड वन, दूसरे के लिए जेड टू, ऑब्वियसली ऑब्वियसली। ठीक है, बाकी सब कुछ हम लोग कैलकुलेशन में करेंगे। यहाँ तक कुछ प्रॉब्लम है फटाफट से कमेंट सेक्शन में बता दो, कुछ भी प्रॉब्लम है तो फटाफट बता दो, एनी डाउट एनी कंफ्यूजन बच्चों, राइट। चलिए मैं बढ़ रहा हूँ आगे। अभी देखिए कैलकुलेशन पार्ट कैसे करना है। पहले मुझे कुछ बेसिक चीज़ों को कैलकुलेट करके रखना पड़ेगा। फॉर एग्जांपल जैसे मेरा voltage है, है ना, voltage, as voltage कितना है बच्चों, voltage कितना है, टू थर्टी, टू थर्टी है ना, चेक करते चेक करते डायग्राम में, यस टू थर्टी है, राइट। टू थर्टी का voltage यहाँ पे रहने वाला है, तो टू थर्टी का voltage इसको पोलार फॉर्म में लिखूंगा तो ज़ीरो लिखने वाला हूँ। कैलकुलेशन के लिए बेहतर रहेगा, इसके लिए मैंने उसको पोलार में रख दिया। रेक्टेंगुलर में वो रियल पार्ट ही रहने वाला है, voltage थोड़ी ना कोई इमेजिनरी होता है जनाब, राइट। चलिए चलिए ये तो बिल्कुल समझ गया। अभी इंडक्टर की बारी, इंडक्टर एल कितना दिया हुआ है, एल कितना दिया हुआ है, टेन मिली हेनरी, टेन मिली हेनरी, उसको मैं कन्वर्ट करूंगा ten into ten raise to minus three henry. यहाँ तक समझ चुका है सबको, राइट। अब इससे एक्सएल भी ढूंढेंगे, XL that is two pi F L, क्योंकि वो क्या होता है, इंडक्टिव रिएक्टेंस होता है। एक्सएल क्या होता है, इंडक्टिव रिएक्टेंस, मतलब इंडक्टर के लिए स्पेशलाइज रेजिस्टेंस। क्या बोल रहा हूँ मैं, इंडक्टर के लिए स्पेशलाइज रेजिस्टेंस रहेगा। ओके, तो two pi F L that is two pi into frequency रहेगी फिफ्टी, एल रहेगा ten into ten raise minus three. Okay, check करो चेक करो इसका आंसर कितना आ रहा है। According to my calculation hopefully it will be three point one four, something like three point one four ohm ही होना चाहिए, क्योंकि ये एक्सएल की वैल्यू है। एनी डाउट एनी कंफ्यूजन यहाँ तक बच्चों, राइट। चलो कैपेसिटर के लिए भी सेम परफॉर्म कर लेते हैं। कैपेसिटर कितना है, five hundred microfarad, five hundred microfarad, right ना जी, फाइव हंड्रेड ये चेक करो एक बार, चेक करो चेक करो डायग्राम में चेक करियो, yes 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 five hundred microfarad ही है। तो यार फाइव हंड्रेड माइक्रोफैरेड का क्या करूँ मैं, क्या करूँ मैं, obviously I have to do it as five hundred into ten raise to minus six farad, ठीक है। इधर से ही हम लोग एक्सी भी निकाल देते हैं। एक्सी कैसे निकालते हैं सभी को पता है, वही सेम फॉर्मूला सिर्फ अपॉन में लेने का। एक्सएल के लिए एल होता है, एक्सी के लिए सी होता है, टू पाई एफ वही, और यहाँ पे ओके सब्सटीट्यूट करते। चलिए one upon two pi F कितना है, फ्रीक्वेंसी कितनी है, फ्रीक्वेंसी कितनी है बच्चों, फिफ्टी है, राइट। कैपेसिटेंस की वैल्यू कितनी है, five hundred to ten raise to minus, amazing. Just substitute in the calci and tell me the answer. Come on, substitute in the calci and tell me the answer. I'm waiting. I'm waiting for your answer, bachcho. Come on, come on, come on, everyone, everyone. I think it will be six point three seven ohm. six point three seven ohm. तो दो मेजर वैल्यूज मुझे यहाँ पे मिल चुके हैं, एक्सएल यहाँ पे मिला है और एक्सी यहाँ पे मिला है। ऑब्वियसली जिस तरीके से मैं बॉक्स कर रहा हूँ आपको एग्जाम में भी उस तरीके से परफॉर्म करना है, समझ रहे हो? ठीक है जी, नो प्रॉब्लम। अभी देखो ब्रांच वन, दो बॉक्स बनाए ना मैंने, ब्रांच वन ब्रांच टू, दो बॉक्स बनाए मतलब दो क्या हो गया, इम्पिडेंस हो गया। जितने ब्रांचेस उतने इम्पिडेंस, सिंपल चीज़ है, जितने करंट फ्लो होंगे उतने इम्पिडेंस। अभी करंट कितने में दो डिवाइड हो रहा है, दो हिस्सों में डिवाइड हो रहा है, तो ऑब्वियसली दो इम्पिडेंस वहाँ पे आएँगे। ठीक है जी, चलिए तो एक काम करते हैं, मैं यहाँ पे Z1 पहले कैलकुलेट करूँगा। कैसे कैलकुलेट करेंगे Z1? हाँ बिल्कुल, R plus J X L. ठीक है, R1 ले लेता हूँ क्योंकि फर्स्ट ब्रांच के लिए R1 है, फर्स्ट रेजिस्टेंस है। फर्स्ट रेजिस्टेंस कितना है, 10 का है, तो 10 प्लस जे एक्सएल की वैल्यू 3.14, ये हो गया रेक्टेंगुलर फॉर्म में। मैं इसको पोलार में भी कन्वर्ट करके रखता हूँ। I think it will be 10.48 at an angle of, check करियो, एट एन एंगल ऑफ 17.43। ठीक है जी, कैलकुलेशन बड़ा इंपॉर्टेंट है, मैं पहले ही कह रहा हूँ, बिल्कुल बीच में स्किप मत करिए, कैलकुलेशन समझना ज़रूरी है। पोलार में कैसे कन्वर्ट करते इसके लिए हमारे प्रीवियस वीडियो ज़रूर देखना, क्योंकि मैंने वहाँ पे डिटेल्ड में कैलसी दिखा के एक्सप्लेन किया है कि कैसे करना है, राइट जी। चलिए Z2, Z2 कैसे करेंगे, R two minus J X C, X C है ना, कैपेसिटर के लिए हम लोग क्या करते हैं, माइनस करते हैं, समझ रहे हो, इंडक्टर के लिए प्लस करेंगे हमेशा से, कोई भी न्यूमेरिकल होने ये, राइट है जी। चलिए कैपेसिटर की रेजिस्टेंस कितना है, 10 है, माइनस जे कैपेसिटेंस कितना है, 6.37, दैट्स ग्रेट। तो पोलार में कन्वर्ट करियो, कितना आएगा, 11.86 at an angle of minus thirty two point five, that's great, that's great. तो दोनों Z मुझे मिल चुके हैं, Z1 भी मिला और Z2 भी मिला। अभी आएगा असली इस सम का, अब आएगा इस सम का असली मज़ा। थोड़ा ध्यान दो, हाँ थोड़ा ध्यान दो, मैं डायग्राम आपको दिखाना चाहता हूँ। चेक करो, ये Z1 है, ये Z2 है, Z1 parallel with Z2 है। मैं क्या कह रहा हूँ, Z1 parallel with Z2 है। तो इन दोनों को अगर मैंने सॉल्व किया, देखो इस Z1 parallel with Z2 है, तो इन दोनों को पैरेलली सॉल्व किया तो मुझे क्या मिलेगा, Z टोटल मिलेगा। क्या मिलेगा, कंप्लीट सर्किट का Z मिलेगा, समझ रहे हो। तो चलिए वही सेम फंडा यहाँ पे अप्लाई करेंगे, that is nothing but Z bar का total, T stands for total, equal to, देखिए पैरेलल कॉम्बिनेशन क्या होता है, मैंने कितने बार बताया है, कम ऑन, ऊपर मल्टीप्लिकेशन नीचे एडिशन, मेरे साथ एक बार कम ऑन, ऊपर मल्टीप्लिकेशन नीचे एडिशन, ऊपर मल्टीप्लिकेशन नीचे एडिशन। चलिए तो मल्टीप्लिकेशन मतलब Z1 इन होगा, दो का क्या हो जाएगा, बार हो जाएगा, Z1 bar plus Z2 bar. That's amazing, that's amazing. Any doubt any confusion बच्चों, एनी डाउट एनी कंफ्यूजन यार, देखो ये दोनों वैल्यू मुझे पुट करना पड़ेगा, ऑब्वियसली पुट करना पड़ेगा, उसके सिवा मेरा ये कैलकुलेशन नहीं होने वाला है। जो लोग को रेक्टेंगुलर फॉर्म और पोलर फॉर्म के कैलकुलेशन का कॉन्सेप्ट बड़ा क्लियर है वो लोग ये आसानी से नैया पार कर जाएंगे, लेकिन जिनको कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है उनको इधर ध्यान देना पड़ेगा और बेसिक सीखने के लिए प्रीवियस वीडियोस में जाना पड़ेगा, राइट। प्लेलिस्ट में ज़रूर जाइए, मैं पहले ही कह रहा हूँ AC Circuit जितना आसान लग रहा है कैलकुलेशन के मामले में उतना वो आसान नहीं है, आपको प्रैक्टिस की ज़रूरत है वहाँ, राइट। चलिए, तो जेड वन बार कितना है, 10.4 at an angle of 17.43, ठीक है जी, multiplied with 11.86 at an angle of minus thirty point five, that's great. इन दोनों को क्या करना पड़ेगा, ऐड करना पड़ेगा। चलो नीचे ऐड भी कर देते हैं, 10.48 एट एन एंगल ऑफ, देखो ऐड करने के लिए मेरा पोलर फॉर्म ज़रूरी है क्या? नहीं। ऐड करने के लिए मुझे कौन सा चाहिए, रेक्टेंगुलर फॉर्म। तो क्यों टाइम वेस्ट करने का, रेक्टेंगुलर फॉर्म दोनों का पता है, दोनों का मैं रेक्टेंगुलर फॉर्मेट यहाँ पे डाल देता। ओके जी, चलिए डाल दिया मैंने ten minus eight point seven, that's most amazing term. Okay, अब इसका कैलकुलेशन मुझे करना है यार बच्चों, अब इसका कैलकुलेशन करना है, ये समझना बहुत ज़रूरी है कैलकुलेशन कैसे करना है। इसके लिए मैं जा रहा हूँ नेक्स्ट पेज पे, देखिए कैसे करना है। देखो पोलर फॉर्म में है ये 10 gets multiplied with, obviously 10 gets multiplied with 10.48, मतलब 10.48 gets multiplied with 11.86, ठीक है, एट एन एंगल ऑफ, ये एंगल कभी मल्टीप्लाई नहीं होता है, एंगल क्या होगा, ऐड होगा। अगर डिवाइड में होगा तो एंगल क्या होगा, माइनस होगा, सब्ट्रैक्ट होगा, राइट है जी। तो इस केस में ये एंगल्स क्या हो जाएंगे, ऐड हो जाएंगे। तो 17.43 प्लस और बाद में वाला माइनस है तो माइनस ही होगा, 32.5, दैट्स ग्रेट। कैलकुलेशन आप ज़रूर कर सकते हो। डिनोमिनेटर इधर ही परफॉर्म कर देते हैं, रियल पार्ट रियल पार्ट के साथ ऐड करिए तो ये होगा 10 plus 10 and imaginary part imaginary के साथ ऐड करिए, सिंपल सी चीज़, 3.14 माइनस 6.37, दैट्स अमेजिंग। हाँ, मैंने बिल्कुल सॉर्टेड कैलकुलेशन बता दिया यार, एकदम सॉर्टेड, राइट। चलिए यहाँ पे ये, ये बताइए कितना आ रहा है, 10.48 इंटू 11.86 कितना आ रहा है, I think it is 124.29 चेक करो, हाँ, मेरा कैलकुलेशन गलत भी हो सकता है, मोस्टली होगा, लेकिन होगा तो मुझे कमेंट सेक्शन में अभी के अभी बता दीजिए, राइट जी। चलिए 17.43 minus 32.5 that is minus 15.07, that's amazing. 07 whole divided by 10 plus 10 हो जाएगा 20 प्लस, अच्छा माइनस हो जाएगा क्योंकि ये बड़ा बड़ा माइनस हो रहा है, ठीक है, माइनस जे यहाँ पे होगा I think it is 3.23। Okay ji, check करो चेक करो चेक करो, ऊपर पोलार नीचे रेक्टेंगुलर है तो अजीब हो रहा है और मुझे डिवाइड भी करना है तो मुझे नीचे वाले को पोलार में कन्वर्ट करना पड़ेगा। मैंने पहले ही कहा था मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन, कम ऑन मेरे साथ आगे हाथ लाइए, मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन ये सिर्फ और सिर्फ होता है पोलार फॉर्म में, कम ऑन पोलार फॉर्म में। एडिशन और सब्ट्रैक्शन ये होगा रेक्टेंगुलर फॉर्म में, समझ रहे हो। चलिए चलिए, बिल्कुल मजाक मजाक में करने का यार ये सारी चीज़ें। कम ऑन, 124.29 at an angle of minus point zero seven के होल डिवाइडेड बाय, इसको पोलार में कन्वर्ट करेंगे तो that will give you 20.26 at an angle of minus one point one seven. Amazing amazing. चलिए ये डिवाइड में है तो कैसे करेंगे, 120.29 divided by 20.26 at an angle of bracket में, देखो डिवाइड में तो ये लोग क्या होंगे, सब्ट्रैक्ट होंगे, तो minus fifteen point zero seven minus minus plus हो जाएगा नाइन वन सेवन। क्या बात है यार, कैलकुलेशन तो मज़ेदार लग रहा है। देखो एक बार इसमें का इंटरेस्ट आ गया ना सॉल्व करने का, बहुत सारे सम्स आप खुद होके सॉल्व करोगे, पता है आपको। चलिए इसको डिवाइड करो, डिवाइड करो, कैलसी से ही करना है ऑब्वियसली। 6.13 आएगा I think at an angle of, check करिए ये कितना आ रहा है, माइनस फाइव पॉइंट नाइन आ रहा है। ठीक है जी, एनी कंफ्यूजन बच्चों, एनी कंफ्यूजन? तो ये क्या आ गया मेरा, क्या आ गया, कम ऑन बोलो बोलो बोलो, ये क्या आ गया मेरा, ये ऑब्वियसली मेरा आ गया जेड टोटल, जेड टोटल आ चुका है मेरा, समझ रहे हो। देखो इम्पिडेंस आ गया, अब करंट की बारी, तो बहुत कुछ निकालना है। Therefore total current, total current, okay बड़ा ही मज़ेदार चीज़ है, टोटल करंट निकालेंगे। कम ऑन बताइए, टोटल करंट मतलब कितना होगा, I total, I total is equal to, देखो बाप ने ही कहा है, क्या कहा है बाप ने, is equal to I R, लेकिन इम्पिडेंस पता है तो V is equal to I Z, V equal to I Z, तो आई इधर ही रखेंगे, Z को शिफ्ट कर देंगे तो V अपॉन Z टोटल हो जाएगा। V कितना है, 230 volt at an angle of 0 whole divided by Z total कितना है, 6.13 at an angle of minus five point nine. क्या बात है यार, ये बड़ा ही मज़ेदार कैलकुलेशन। ऑब्वियसली ये वापस पोलार में है, डिवाइड में है, डिवाइड हो सकता है, लेकिन एंगल क्या होंगे, सब्ट्रैक्ट होंगे। अब सीख गए आप लोग।
अब सीख गए आप लोग। 230 डिवाइडेड बाई 6.13 करवा दिया। एट एन एंगल ऑफ, देखो देखो देखो, 0 माइनस माइनस प्लस 5.9 हो गया। फाइनल आंसर मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, मेरे ख्याल से मेरे पीछे थोड़ा छुप जाएगा, बट टेंशन मत लीजिए, कैलकुलेशन आपको आता है, राइट। 37.52, I think 37.52 at an angle of 5.9, और ये सब कुछ हो जाएगा एम्पियर्स में, because it is the total current which is the circuit, which flowing through the circuit. Check करो, मेरे पीछे छुप गया है तो अच्छे से लिख दीजिए, कुछ भी डाउट है तो प्लीज़ आस्क मी फटाफट से, कुछ भी डाउट है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में मुझे अभी के अभी बता दीजिए। कम ऑन। अभी देखो ये जेड टोटल आया ना, अभी ब्रांच करंट निकालेंगे हम लोग, हर एक ब्रांच के अक्रॉस का करंट निकालेंगे। चलिए हर एक ब्रांच के अक्रॉस का current, therefore branch current, branch current, ये बड़ा मज़ेदार चीज़ होने वाला है कैलकुलेशन के मामले में। वापस से I one is equal to upon, देखो पैरेलल में, पैरेलल में क्या सेम रहता है, voltage सेम रहता है, सीरीज में क्या सेम रहता है, बच्चा बच्चा जानता है, कम ऑन, करंट सेम रहता है, राइट जी। तो ये voltage सेम रहेगा, लेकिन Z जो है वो Z1 हो जाएगा। ऑलरेडी हमें Z1 Z2 पता है, है ना, किया है अपन एकदम स्टार्टिंग में सम के, यार भूल कैसे जाते हो आप। चलो चलो चलो, ये 230 एट एन एंगल ऑफ 0 हो गया। Z1 की बारी आती है, चलो Z1 कितना है, 10.4 एट एन एंगल ऑफ, मैंने पहले ही कहा था रेक्टेंगुलर में भी निकालिए, पोलार में भी निकालिए, दोनों का फ़ायदा ज़रूर होगा, ठीक है। तो यहाँ पे कितना होगा, 17.43 हो जाएगा। चलो ये कैलकुलेशन करेंगे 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 करेंगे, क्यों नहीं कर सकते आप लोग, आपका कैलसी करेगा, आपका कैलसी करेगा। अभी भी कोई गाउटीगिरी कर रहा है, गाउटीगिरी बोलेगा तो मैन्युअली, मैं बड़ा शाना हूँ, मुझे आता है, इधर शाना नहीं, हाँ, इधर कैलसी ही करने का, समझ रहे हो। चलो एंगल डिवाइड होगा, एंगल क्या होगा, सब्ट्रैक्ट होगा, तो माइनस सेवेंटी पॉइंट फोर थ्री यहाँ पे आ गया। चलो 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 चलो, कितना आ रहा है बताइए। I think it is 21.4, अच्छा 21.95 आ रहा है। चेक करो चेक करो, 21.95 five at an angle of minus seventeen point, क्या बात है यार, क्या बात है। ये I one आ गया, obviously unit is ampere. Similarly I two निकाल दीजिए, I two V upon Z two, वापस scenario two thirty at an angle of zero, I Z two कितना है, जेड टू कितना है, eleven point eight six at an angle of minus thirty point five. ये ऑलरेडी हमने कैलकुलेट किया हुआ है, जाके वीडियो को वापस देखिए अगर आपको नहीं पता तो यार। जेड वन जेड टू कहाँ से निकाला वो, कम ऑन, समझ रहे हो, बिल्कुल बिल्कुल। चलिए चलिए सर जी, thirty upon eleven point eight six ये डिवाइड होगा, लेकिन एंगल क्या होगा, सब्ट्रैक्ट होगा, तो ज़ीरो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, थर्टी पॉइंट फाइव हो जाएगा। चलो इसका आंसर कितना आ रहा है बताइए, आई टू का आंसर कितना आ रहा है बच्चों? I think it is 19.39 at an angle of 32.5 amperes. That's amazing, that's amazing. मतलब आई वन या आई टू मिल गया, और क्या चाहिए ज़िंदगी में। अब मुझे चाहिए पावर फैक्टर जनाब, अब मुझे चाहिए पावर फैक्टर। चलिए देयरफॉर पावर फैक्टर कैलकुलेशन देखो, दिमाग मैंने नया कुछ भी नहीं चलाया, ना ज़्यादा दिमाग चलाया, ना नए फॉर्मूले देखे, ना नया कॉन्सेप्ट देखा, कैलकुलेशन बड़ा है, मैंने पहले ही कहा था यार कैलकुलेशन बहुत बड़ा है। Okay, power factor, power factor कैसे निकालते हैं बच्चों? Come on, P F equal to cos of phi one, cos of phi one, ठीक है। अभी ये फाई वन कैसे रहेगा देखिए यार, फाई वन कैसे रहेगा, जो मेरा एक्चुअल फाई वन रहेगा ना वो जेड वन के अक्रॉस रहेगा, क्योंकि वहाँ पे इंडक्टर है, नीचे वाले में कैपेसिटर है। तो पहले ऊपर वाले के लिए कैलकुलेट कर लेते हैं कितना रहेगा पावर फैक्टर, चेक करियो। Cos of Z at an angle of phi होता है ना, तो पहले के लिए कितना है 17.43, चेक करियो कितना आ रहा है, चेक करो चेक करो। I think it is 0.954, 0.954। मेरे पीछे छुप गया क्या? हाँ बिल्कुल बिल्कुल, ये, ये ठीक है मेरे ख्याल से। ओके अभी दिख रहा है। सिमिलरली पावर फैक्टर ये वन हो गया, अभी पावर फैक्टर नंबर टू निकाल देते हैं, that is cos of phi two. Phi two मतलब वापस से वही कॉस ऑफ फाई टू कितना है मेरा, 32.5 है, बिल्कुल बिल्कुल 32.5 है। चेक करियो आंसर कितना आ रहा है, आंसर कितना आ रहा है 0.849, बिल्कुल सही जवाब। ये पावर फैक्टर है, ये बिल्कुल क्या बोलते हैं ना कॉम्बिनेशन है, रेशियो है, तो यहाँ इट रहेगा। ओके चलिए, तो ये एट पॉइंट, अ, मतलब ज़ीरो पॉइंट एट फोर नाइन मुझे आ चुका है। ये कैपेसिटर वाला है तो ये लीड करेगा और ये लैग करेगा, लैगिंग और लीडिंग पहले ही सिखा दिया है आपको। हाँ प्लीज़ इन्होंने अभी तक वीडियोस नहीं देखे, रात रात भर जाग के देखे, वरना केटी लग गया ना, सच कह रहा हूँ बर्बाद हो जाओगे, सच कह रहा हूँ बर्बाद हो जाओगे। कंपटीशन की दौड़ में, कैंपस की दौड़ में बहुत गंदा वाला पीछे पड़ोगे। आज की रात जागोगे तो ही होगा यार, तो ही कुछ तो होगा। एक रात में कम से कम 3-4 वीडियो ख़त्म कर दो यार, तब जाके कॉन्सेप्ट क्लियर होगा, समझ रहे हो। चलो यार अभी टोटल सर्किट का, टोटल सर्किट का मुझे पावर फैक्टर निकालना है। देखो Z कहाँ पे निकाला था मैंने, Z निकाला था ना यार, टोटल Z, हाँ जी हाँ जी बिल्कुल, ये देखिए ये Z टोटल है, ये Z टोटल है अपना, समझ रहे हो, ये Z टोटल है। तो इसमें का फाई कितना है, 5.9 है। देखिए ना Z at an angle of phi होता है ना, बताता हूँ, देखो Z at an angle of phi होता है, ये फाई हो गया ना, 5.9, ये क्या हो गया, फेज एंगल हो गया। देयरफॉर Total power factor, total P F equal to cos of five T is equal to cos of कितना आ रहा है, फाइव पॉइंट कितना आ रहा है, फाइव पॉइंट नाइन आ रहा है। में डालेंगे कितना आएगा, दो पॉइंट नाइन नाइन फाइव, दो पॉइंट नाइन नाइन फाइव। ये क्या होगा, देखो कैपेसिटर की वैल्यू ज़्यादा है कंपैरेटिवली इंडक्टर, मतलब किसकी, एक्सी की वैल्यू ज़्यादा है कंपैरेटिवली एक्सएल, तो प्रेफरेंस किसको देने का, एक्सी को देने का है। तो वो सर्किट क्या हो गया, लीडिंग हो गया, ये लीडिंग हो गया। समझ रहे हो? एनी डाउट, एनी कंफ्यूजन यार, tell me, please tell me in the comment section. और अगर समझा है तो मुझे चाहिए यो, तो मुझे के, मुझे चाहिए सब साइड से यो यार। एवरीवन, एवरीवन कम ऑन, मचा दो शोर चारों ओर। अभी आपका दिल मांग रहा है मोर मोर और मोर, और मोर में आता है अपना power consume. Therefore power consume, power consume is equal to, चलिए power consumed is equal to, अभी हर एक ब्रांच के लिए कर रहे हैं तो one is equal to I square R, ठीक है, तो आई स्क्वायर यहाँ पे आई वन हो जाएगा ना, आई वन स्क्वायर आर। चलिए आई वन कितना था फर्स्ट ब्रांच के लिए, आई वन कितना था बच्चों, twenty one point nine five, already we have calculate square into R कितना है, टेन है, तो और आंसर इज, आंसर इज चेक करियो फोर पॉइंट एट वन किलो वैट कितना है, kilo watt. Similarly power two second branch के लिए दैट इज आई टू का स्क्वायर आर विच इक्वल टू यहाँ पे कितना हो गया नाइनटीन पॉइंट थ्री का स्क्वायर इंटू टेन, तो आंसर कितना हो गया three point seven kilo watt. Any doubt, any confusion, tell me यार। पी वन पी टू मुझे मिल चुका है और हर एक ब्रांच के लिए पावर निकाल दी ना, तो चाहिए था यार, यही तो चाहिए था मेरे फाइनल क्वेश्चन में। Are you getting my point? पूरा सवाल बड़े ध्यान से देखना, रिवाइंड रिपीट मोड पे देखना, तब जाके बिल्कुल मज़ा आएगा और तब जाके आप ये कैलकुलेशन कर पाओगे। ठीक है जी, चलिए एक और सवाल इस सेशन में एक और सवाल लेने जा रहा हूँ। मुंबई यूनिवर्सिटी के पेपर में काफ़ी दफ़ा ये सवाल पूछा गया है ऑब्वियसली। तो चलिए सवाल जो मचाएगा बवाल, डिटरमाइन, डिटरमाइन थोड़ा अलग है यार, डिटरमाइन द इक्विवेलेंट, इक्विवेलेंट बड़ा मज़ेदार है, इक्विवेलेंट इम्पीडेंस, ओहो इम्पीडेंस ढूंढना है सिर्फ, सिर्फ क्वेश्चन तो देखो तब मज़ा आएगा। Impedance of the circuit, of circuit ऑफ सर्किट, चलिए ऑफ सर्किट, ठीक है, शोन इन फिगर सर्किट, ठीक है। चलिए सर्किट ड्रॉ करेंगे, बड़ा ही खतरनाक वाला ये सर्किट, थोड़ा ध्यान से ड्रॉ करना है आपको भी। चलो मैं थोड़ा सा छोटा यहाँ पे ड्रॉ करता हूँ क्योंकि यार काफ़ी सारे कंपोनेंट मुझे हाल दिख रहे हैं जी। चलो ताकत लगा के ड्रॉ कीजिए ना जनाब। वाह यार, इतना बड़ा, इतना बड़ा सर्किट, माय गॉड। चलो जी, बिल्कुल मज़ेदार चीज़ है, यहाँ पे बिल्कुल मज़ा आएगा। सेवन ओम है, this is what three three nine microfarad है, ठीक है जी। यहाँ पे होने वाला है ज़ीरो पॉइंट वन वन हेनरी है, डायरेक्टली वगैरह कुछ दिया नहीं है। ये टू ओम है, चलो मिली विली नहीं है तो कृपा हो गई अपने पे। हाँ जी, चलिए ज़ीरो पॉइंट, फ़र्क नहीं पड़ता, हमें कन्वर्ट करने आता है, आता है, हम तो हेड थोड़ी है हम लोग। चलिए यहाँ पे फिफ्टी हर्ट्ज़ का सप्लाई, voltage की वैल्यू उन्होंने नहीं दी है, voltage की वैल्यू दे मतलब they didn't have provided us, तो डोंट वरी ना, हमें voltage थोड़ी निकालना है, हमें इम्पेडेंस निकालना है। Voltage कब लगता है? जब करंट की बारी होती है ना, ये सब चीज़ों के लिए voltage निकालना पड़ता है, हमें तो Z निकाल के बैठे जाना है शांति से, राइट जी। चलो चलो चलो, यहाँ पे अभी शोर मचेगा, देखो कितने Z आने वाले, Z कितने आने वाले, देखो ये ब्रांच हो गई, इधर का एक Z आ गया, इधर का एक Z आ गया, ओके, इधर का एक Z आ गया, प्रॉब्लम। चलो जी, इधर Z1 आ गया, इधर Z2 आ गया, प्रॉब्लम। इधर की भी एक ब्रांच हो गई, ग्रेट, इधर भी एक Z3 आ गया, ग्रेट यार, मतलब मुझे Z1, Z2, Z3 तीनों मिल गया। मतलब सर क्या हम लोग बाबा जी Z1, Z2, Z3 निकाल के बैठ जाए शांति से? नहीं नहीं, वही से कहानी की शुरुआत होती है। देखो ध्यान से सुनो, ध्यान से सुनो, यहाँ पे सोल्यूशन करने जा रहा हूँ। इंडक्टर की वैल्यू कितनी है? Zero point zero one one henry. तो मुझे इसका एक्सएल ढूंढना पड़ेगा ना, है ना, उसके लिए पर्टिकुलरली, समझ गया आपको, वही वही मतलब क्या, पर्टिकुलरली अपोजिशन रेजिस्टेंस ढूंढना पड़ेगा, तो दैट इज इंडक्टिव रिएक्टेंस ढूंढ रहे हैं हम लोग, that is two pi F L. तो यहाँ पे क्या होगा, टू पाई एफ कितना है, फिफ्टी है, एल कितना है, zero point zero one nine one, amazing.
चलिए इसको कैलकुलेट कर लो कितना आ रहा है कैल्सी, तो आपको बिल्कुल हेल्प करेगा इस सारे मामले में। ये एक्सएल आ गया, एक्सएल वन डाल देता हूँ तो that is a six ohm, that is a six ohm, ठीक है। अब कैपेसिटर की बारी, कैपेसिटर कितना है थ्री नाइन्टी माइक्रोफैरेड, ये कितना हो गया three ninety eight to ten raise to minus six farad, that's amazing. चलिए एक्सी ढूंढते हैं, अभी एक्सी ढूंढेंगे, दैट इज टू, हाँ एक्सी का फॉर्मूला यार, चलो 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 वन अपॉन पाई एफ, देखो हाँ मैं सब कुछ लिख रहा हूँ सिर्फ आपके लिए। वन अपॉन टू पाई एफ कितना है फिफ्टी है, सी कितना है अपना three ninety two ten raise to minus six, डालिए सब कुछ डालिए कैल्सी में यार, एक भी, एक भी चीज़ छोड़िए नहीं। बताइए ये कितना आ रहा है, I think it is near by eight. तो एक्सी मुझे आ गया, एक्सएल वन मुझे आ गया, एक्स आ गया, अभी एक्सएल टू की बारी। चलिए एक्सएल टू की बारी, inductor which is in series है ना, ये वाला, ये वाला zero point zero three one eight की बात कर रहा हूँ मैं। चलिए इंडक्टर नंबर टू कितना दिया है, इंडक्टर नंबर टू कितना दिया है zero point three one eight henry. यहाँ पे एक्सएल टू देंगे, that is two pi L two, ठीक है जी। तो टू पाई एफ कितना है फिफ्टी है, एल टू कितना है जीरो पॉइंट जीरो वन एट, क्या बात है। चलिए इसको ढूंढेंगे, चलो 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 बताइए ये कितना आ रहा है, टेन ओम आ रहा है, L two that is ten ohm. चलिए सारे इंडक्टिव रिएक्टेंस मिल गया, कैपेसिटिव रिएक्टेंस मिल गया, फाइनल बात किसकी है अभी, अब जेड ढूंढने की बात है। चलिए जेड वन, बिल्कुल जेड वन मतलब क्या, R one plus J L one, value डालने का, खुश होने का। आर वन कितना है, आर वन कितना है, रेजिस्टेंस कितना है उसके अक्रॉस का, टू है ना, यस टू है, सेवन है, एट है, ठीक है, नो प्रॉब्लम। टू प्लस जे कितना आ रहा है, पहला कितना आ रहा था सिक्स आ रहा था, तो सिक्स और ये कितना रहेगा तो पोलार में, मैंने सिखाया ना यार आपको, रेक्टेंगुलर निकालोगे ना बाजू में सटीक में एकदम बाजू में उसका है ना रेक्टेंगुलर फॉर्म के बाजू में पोलार कर दो, तो है ना बाद में जब भी कैलकुलेशन में यूज़ होगा ना, कैल्सी में बार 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 हाथ डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, सब अवेलेबल रहेगा आपके पास, राइट है जी। तो यहाँ पे कितना आएगा six point three at an angle of, come on come on come on, at an angle of कितना आ रहा है seventy one point five seven ohm, that's great. Similarly Z two करवा दो, जेड टू किसके रिलेटेड है, कैपेसिटर के लिए रिलेटेड है, तो यहाँ पे क्या होगा R two minus J X C, okay. तो आर टू कितना है सेवन है, और माइनस जे एट आया था, ठीक है जी। चलो कन्वर्ट करो इसको पोलार में, पोल और फिर ये सेवन कॉमा ये सब डालने का, करिए करिए, कितना आ रहा है बताइए। I think it is ten point six three at an angle of minus forty point eight one ohm, क्या बात है। सिमिलरली जेड थ्री करवा दो, जेड थ्री यहाँ पे R three plus J X C, क्योंकि ना ना J X L L two है ना, इंडक्टर के रिलेटेड है, इसके लिए तो प्लस लिया, और वहाँ पे क्या रहेगा, एक्स एल टू रहेगा। तो रेजिस्टेंस है अपना एट प्लस जे यहाँ पे टेन हो जाएगा। चलो कन्वर्ट करो, कन्वर्ट करो, कितना आ रहा है, twelve point eight one at an angle of fifty one point three four ohm. बात है यार, बिल्कुल मज़ेदार चीज़ हम लोग ने यहाँ पे कर ली। Any doubt, any confusion, please tell me यार, कुछ भी डाउट रहेगा ना बिंदास बोल, बिंदास बोल, टेंशन। हाँ ओके, चलो चलो चलो, यहाँ तक समझ गए हो, यहाँ तक समझ गए हो। अब आएगा असली मज़ा, अब आएगा असली मज़ा। चेक करो डायग्राम को, चेक करो। This is what Z one, Z two, Z three. Z one parallel with Z two, जो आंसर आएगा वो सीरीज विथ जेड थ्री। क्या कह रहा हूँ मैं, come on, Z one parallel with Z two, जो आंसर आएगा वो सीरीज विथ जेड थ्री, ठीक है। चलो चलो, तो ये कैलकुलेशन अभी करना है। देयरफॉर टोटल इम्पीडेंस कैलकुलेशन पहले ही कहा यार, बड़े बड़े रहते हैं। टोटल इम्पीडेंस जेड इक्विवेलेंट बोलते हैं उसको, या जेड टोटल भी कहते हैं, कोई इशू नहीं। Z one parallel with Z two plus Z three वाला है। कैलकुलेशन कैसे होने वाला है चेक करियो, Z one into Z two upon Z one plus Z two, great हो गया यहाँ पे, प्लस यहाँ पे हो जाएगा जेड थ्री, प्लस क्या हो जाएगा जेड थ्री। चलिए सारे वैल्यू डालिए यार, कम ऑन, सारे वैल्यू डालिए। Six point three two at an angle of seventy one point five seven, ठीक है, मल्टीप्लाइड विद चलिए ten point six three at an angle of minus forty eight point eight one. ये कैलकुलेशन पहले कर देना, एंगल्स को ऐड करना क्योंकि यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन है, ठीक है। डिवीजन में ऐड करना है डायरेक्टली तो मैं उसको रेक्टेंगुलर फॉर्म में ही रखता हूँ, मैं उसको पोलर फॉर्म में नहीं लिखूंगा, कि रेक्टेंगुलर में डायरेक्टली ऐड होता है। और ये क्या होने वाला है, ये ऐड ही होने वाला है ना, तो इसको भी हम लोग रेक्टेंगुलर में ही रखेंगे, इसको भी हम लोग रेक्टेंगुलर में ही रखेंगे, ठीक है जी। चलो इसका सबका कैलकुलेशन आप करोगे और मुझे बताओगे क्या आंसर आ रहा है, वो भी कमेंट बॉक्स में। बिल्कुल कैलकुलेशन करना, अवॉइड तो बिल्कुल मत करो, बिकॉज अगर अवॉइड कर दोगे तो कैलकुलेशन मिस हो जाएगा, गलती हो जाएगा। और अगर नहीं आ रहा है कैलकुलेशन तो ये भी मुझे बताइए, मैं बिल्कुल इसके लिए एक स्पेशलाइज्ड वीडियो बना देता हूँ ये कैलकुलेशन के लिए, ठीक है। लेकिन आना चाहिए, आना चाहिए, कोशिश बिल्कुल आपकी जारी रहनी चाहिए। और अगर कुछ भी डाउट है आप बिंदास पूछ सकते हो ना यार, एज यूजुअल अपने को तो पता है, ठीक है जी। तो अपने चैनल के ऊपर मैथ्स, BEE और फिजिक्स के लेक्चर शुरू है, जिन्होंने अभी तक नहीं देखे हैं ज़रूर देखना और लाइक करना यार। आपका एक एक लाइक मेरे लिए और पूरी टीम के लिए, मेरे पूरे टीम के लिए बहुत मायने रखता है। तो फटाफट लाइक करिए, शेयर करिए अपने सारे फ्रेंड्स लोग के साथ। अगर आपको लगता है ये सारे कॉन्सेप्ट से आपके नॉलेज में वैल्यू एडिशन हो रहा है तो यार ये कॉन्सेप्ट दूसरों तक भी शेयर ज़रूर करिए, क्योंकि sharing is caring, right. And अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बड़ा पाप कर रहे हो, फटाफट से सब्सक्राइब कर दो, राइट जी। तो मिलेंगे और कई सेशंस में, तब तक के लिए bye bye, take care and thank you very much guys.